अयोध्या के उसी कारेशाला में हम हैं जहां भब राम मंदिर के लिए पत्थर तरासे जाते हैं 29 साल बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि यहां पे छेनी हतावडी रुका है आप जराई साथ मिश्वास को देखें कि फैसला क्या आएगा, किसके पक्ष में आएगा इसकी चिंता किये बगएर मंदिर निर्मान के लिए पत्थर लगातार तराशे गए सारे खंभों के निर्मान कर लिए गए, सारे उसके पत्थर तराश लिए गए हैं सभी पत्थर इस कारेशाला में रखे गए हैं, लगातार काम चलते रहे हैं इस बिच कुछ कानोनी और सुरक्षा के दिश्टे कौन से यहां पे काम रोक दिये गए हमारे साथ बात करने के लिए शरत्षरमा जी है उनसे हम बात करते हैं शरत्षर जी यहां कभी काम बंद हुआ नहीं या विश्वास पहले से था क्या की फैसला तो हमारे पक्ष महीं आएगा यह देखे ऐसा है कि जो भगवान राम लला के प्रति समर्पन है जिसका वो स्वाभावी के पूरा देश जो है उचाहता था कि हाँ भगवान जरूर यहां भी राजमान होंगे और आज जो है मान्य सर्वोच नियाले ने जिस प्रकार से यह निर्णे दिया है वह स्वागत योग है सरजी यहां हम देख रहे हैं कि चारो तरफ कारिशाला में कि जिधर भी हम नजर डाल रहे हैं चारो तरफ शिलाएं रखी गई है जो बहुत हतक तराश दी गई है तैयार हो गया है अगर मंदिर निर्मान सुरू होता है तो क्या यह नहीं सिलाओं से मंदिर का निर्मान होगा कि 1990 में जब कारिशाला प्रारण होई सितंबर में तो लगातार दो कारीगरों ने इसमें नकासी करना शुरू किया था लगातार यह बढ़ती गई संख्या और आज जो है लगभग मंदिर का 65 प्रिस्टकार हो चुका है संपूर मंदिर में सिंग द्वार निर्तमंडप रं मंदिर की लंबाई 140 फिट चोड़ाई 128 फिट धरातल से सिखर तक जो है उचाई है तो मैं समझता हूं यह संपूर्ण कार जो है लगभग पुनता की ओर है और आने वाला दिन जो है और रामलला का होगा एसा हम सब को विश्वास है अब काम यहां फिर कब शुरू करेंगे अब न्याले का फैसला आ गया है तो सम्मान पूर्बक्स जो भी हमारे संत निर्णे लेंगे रामजनुम्हुम नियास जिसके अंतरगत यह कारी हो रहा है वो निर्णे उनके संत लेंगे और उनके पदायतकारी लेंगे फिर आगे कारी गरों की संख्या बढ़ाई जाएग 65 फीसदी पत्थर तरासे जा चुके हैं यानि मंदिर निर्वान का कारी शुरू होता है तो उसमें कहीं कोई देरी नहीं होगी सारे खंबे तयार हैं सारे उसके अंग तयार हैं यानि जैसे ही सरकार की तरफ से हरी जंडे मिलेगी यानि न्याले का फैसला जैसे ही चाला योद्या